भारतीय क्रिकेट टीम अगले सप्ताह बांग्लादेश के खिलाफ दो टेस्ट मैच की सीरीज खेलने उतरेगी। ये दोनों ही मैच भारतीय टीम के लिए बेहद अहम होंगे। ये दोनों मैच तय करेंगे कि भारतीय cricket team ICC World Test Championship के फाइनल मैच में कैसे पहुंचेगी। इस रिपोर्ट में हम आपको बताते हैं कि World Test Championship के फाइनल मैच के लिए क्वालिफाई करने के लिए भारतीय टीम को कितने मैचों में जीत की जरूरत है। अभी क्या है भारत की स्थिति। World Test Championship की अंक तालिका में भारतीय क्रिकेट टीम फिलहाल अड़सठ प्रतिशत जीत के साथ टॉप पर है। भारत ने अब तक वेस्टइंडीज को एक शून्य और इंग्लैंड को चार एक के अंतर से हराया है, जबकि साउथ अफ्रीका के खिलाफ टीम ने एक एक से ड्रॉ खेला है। अब भारत को बांग्लादेश से दो, न्यूजीलैंड से तीन और ऑस्ट्रेलिया से पाँच टेस्ट मैच खेलना है। अंक तालिका में ऑस्ट्रेलिया बासठ प्रतिशत के साथ दूसरे नंबर पर है, जबकि मौजूदा चैंपियन न्यूजीलैंड 50 प्रतिशत जीत के साथ तीसरे स्थान पर मौजूद है। टीम इंडिया को अब 10 टेस्ट मैच और खेलने हैं, जिसमें अच्छा प्रदर्शन करके ही टीम फाइनल मैच के लिए क्वालिफाई कर सकती है। कितने मैचों में चाहिए होगी जीत? आईसीसी की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत को अपनी जीत का प्रतिशत 60 से ऊपर बनाए रखने के लिए अगले 10 टेस्ट मैचों में से कम से कम सात मैच जीतने होंगे। इसमें भारत बांग्लादेश के खिलाफ दो और न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैच अपने घरेलू मैदान पर खेलेगा। इसके बाद भारत को ऑस्ट्रेलिया का दौरा करना है, जहां बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के तहत पाँच टेस्ट मैच खेले जाएँगे। ऑस्ट्रेलिया में भारतीय क्रिकेट टीम ने अपनी पिछली दो टेस्ट सीरीज में जीत दर्ज की है। इससे भारत का भी आत्मविश्वास बढ़ा हुआ है। हालाँकि भारत को फाइनल में पहुँचने के लिए टॉप टू में रहना होगा। ऐसे में भारत अगर पाँच मैच जीत लेता है तो एक ड्रॉ खेलता है तो भी भारत फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लेगा। वहीं अगर भारत छह जीत दर्ज करता है तो उसकी जीत का प्रतिशत चौसठ हो जाएगा, जिससे टीम का फाइनल में पहुँचना लगभग तय हो जाएगा।